हेलो फ्रेंट्स बैक्स्टर पे आपका स्वागत है और आज हम SP125 और बजाज की पलसर NS125 का कंपारिशन करने वाले है तो चलिए अभी शूरू करते है यहाँ पर देखिए दोनों 124 CC के इंजन है मैक्स पाउर SP का है 1.8 PS और NS का है 11.9 NPS और मैक्स स्टर की बात करूँ तो देखिए SP पर है 10.9 NM और NS को है 11 NM तो गेर की बात करूँ तो फ्रेंड्स गेर दोनों में से हम देखनों को मिल जाता है 5-speed gearbox और आगे चलते ही जो ब्रेकिंग सिस्टम है दोनों में CBS है ABS नहीं है दोनों में सेम है CBS ब्रेकिंग और मिटर की बात करूँ तो SP में fully digital देखनों को मिल जाता है आपको और NS में जो है analog plus digital मिटर है इसमें और टाइर की बात करूँ तो टाइर में आपको देखिए SP में जो है दोनों rear front में सेम है 18 by 100 के और NS में जो है front 80 by 100 और rear में 100 by 90 का है टाइर तो आगे चलते है और body type में देखिए तो SP commuter bike है और NS sports bike है यह दोनों में different है थोड़ा NS थोड़ा ज्यादा sporty look देता है आपको तो आपके इसाब से आप देख सकते हो तो आगे चलो तो इसका ground cleaner से SP का 160 mm और NS का है 179 mm और इसका weight जो है SP का 118 kg का है और NS का है 144 kg का तो NS इसमें weight में थोड़ा ज्यादा है और suspension की बात कुरतों दोनों में telescopic front में है और rear में hydraulic type SP में है और monoshock जो है वो NS में है क्योंकि NS में बहुत अच्छी तरह से suspension दिया है rear में और fuel tank की capacity जो है full LED headlight है और NS में जो है hydrogen type headlight है और NS में DRL type आता है और tail lamp की बात कुरूँ तो SP में bulb है और NS में LED आता है और indicators जो है वो दोनों में same है hydrogen type तो देखिए आप और color की बात कुरूँ तो SP में आपको चार color देखने को मिल जाता है जो कि आप screen के देख रहे हो वही आपको चार color देखने को मिल जाते है और इसके बात जो है अपने NS के देखते हैं तो देखी आगे NS के है यह NS के चार color आपको देखने को मिल जाते है red, orange, grey और blue और NS जो है यह थोड़ा बहुत sporty लुप देता है आपको और features भी इसमें तोड़े है RPM मेटर बगरा तो price की बात करूँ तो SP125 की एक सोर्म price है 81,441 और पजाज पलसर NS 125 की बात करूँ तो 93,690 प्राइज है NS की और NS जो है थोड़ा muscular look है उसका तो आप ज्यादा sporty लुप चाहिए तो NS 125 ले लो और आपको ज्यादा features और थोड़ा sporty लुप और और mileage भी चाहिए तो आप SP125 ले सकते हो तो चलिए friends आज की यह बस इतना ही comparison था और आपको मैं जल्दी से जल्दी इसका comparison बता चुका हूँ तो जो लोग नहीं है वो चैनल को सब्स्राइब कीजिए लाइक कीजिए और ऐसे हमसे बने रही है